ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सुधा नमस्तुते। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा, सारी बातें हम आपको विस्तार से बताएंगे। आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे और जप करने से आपको क्या लाभ होगा ये भी बताऊंगा। बारह राशियों के भी बारे में बताऊंगा कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन इंजीनियर बनेगा, कौन चिकित्सक बनेगा, कौन विधिवेत्ता बनेगा, कौन फिल्म बनाएगा, किसको खेल के क्षेत्र में जाना है, कौन व्यापार करेगा, ये सारी बातें हम आपको बताएंगे। किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है, गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा और आज जिनके जन्मदिन है उनके भी बारे में विस्तार से बताऊंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं पंचांग की। आज है पच्चीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस, दिन है गुरुवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के पैंतालीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छः बज के तिरपन मिनट पर। कृष्ण पक्ष है, व्यतिपात योग है और चंद्रमा रहेगा तुला राशि में। विशाखा नक्षत्र है और आज का जो शुभ समय है वह सवेरे ग्यारह बज के बावन मिनट से लेकर के दोपहर बारह बज के पैंतालीस मिनट तक रहेगा। राहु काल है दोपहर एक बज के संतावन मिनट से लेकर के तीन बज के छत्तीस मिनट तक रहेगा। दक्षिण दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आज चंद्रमा है तुला राशि में। जब चंद्रमा तुला राशि में हो तो व्यक्ति आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा है। अगर आप जो भी एफर्ट करेंगे उसमें आपको बड़ी सफलता मिलेगी। अपने को सिंसियरिटी के साथ लग जाइए और अपने लक्ष्य के प्रति लग जाइए, आज आपको बड़ी सफलता मिलते हुए दिख रही है। दूसरी बात का ध्यान रखना है कि राहु काल में आपको कोई कार्य नहीं करना है। दिशाशूल में यात्रा करने से बचें, क्योंकि दिशाशूल में यात्रा शुभ फल नहीं देता, दिक्कतें आती हैं। अगर यात्रा परिहार्य है, लगता है करना ही करना है, तो आप एक दिन पूर्व शुभ मुहूर्त में आ, क्या करें कि प्रस्थान निकाल के तब यात्रा करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। यदि आज आप कोई भूमि भवन खरीदना चाहते हैं, नौकरी के लिए कोई नया कार्य करना चाहते हैं या व्यापार करना चाहते हैं, स्टार्टअप खोलना चाहते हैं, तो शुभ मुहूर्त में ही किसी कार्य को करें, उसके लिए आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवाय। यह जो महामंत्र है भगवान श्री कृष्ण का है।
जो विश्व के पालक हैं, पालनहार भगवान विष्णु जी का है। अगर आपकी ज़िंदगी में किसी प्रकार की दिक्कत है, परेशानियां हैं, तो आप भगवान विष्णु जी के शरण में जाइए, भगवान श्री कृष्ण के शरण में जाइए, आपके सारे कार्य हो जाएंगे। जरूरत उनके ऊपर भरोसा करने की और इस मंत्र का जप करें, निश्चित रूप से आपके सारे कार्य संपन्न होंगे।